BEd Guru Nanak Dev University semester four है, पेपर फर्स्ट है, कोर्स टाइटल है gender school and society. Confuse नहीं होना। जो सेशन है 2022 2022 और 24 में इनका फोर्थ सेम है, 2022 24 24 में इनका फोर्थ सेम है। आ, ये रहा फोर्थ सेम है ना। आ, इनका ये पेपर है क्योंकि जो सेशन दूसरा चल रहा है 2023 का बीएड का सेशन और 25 में ख़त्म होगा, उनका ये पेपर डबल हो जाएगा, या इससे ये 35 का है और ये इनके लिए ट्वेंटी फाइव में जो एग्ज़ाम देंगे वो ये 70 का हो जाएगा। नेचुरली ये सिलेबस दुगना हो जाएगा। दैट इज़ वाई वो ये वीडियो ना देखें, आ, सिर्फ 22-24 के लिए ये वीडियो। हाँ, कंसेप्ट आप लर्न कर सकते हो अगर चाहो, लेकिन सिलेबस इससे दुगना होगा, ये शामिल होगा ही होगा। आ, तो यहाँ पर सिलेबस है, इसमें सेक्शन वन है, पैटर्न आपको पता है, आप पिछले देख चुके हो। सेक्शन वन में है meaning of gender, sex, sexuality, patriarchy, masculinity, feminism. तो एक तो ये हो सकता है कि इन दो दो के डिफरेंस की वीडियो में डिफरेंट आपको डाल दूं, जो डिफरेंस पता चल जाए। वैसे जो क्वेश्चन आपको यूनिवर्सिटी की तरफ से पूछे जाएंगे वो होगा कि जेंडर क्या है, जेंडर के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं। और P S TET, C TET में नॉर्मली जो क्वेश्चन पूछा जाता है जेंडर, उसका उत्तर होता है gender is a social construction, construction ये इसका राइट आंसर होता है। ए, मतलब कि ये जेंडर वर्ड सोसाइटी देती है, जेंडर के कैरेक्टरिस्टिक्स सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे, मतलब कि इसके बिल्कुल ऑपोजिट सेक्स होगा जो बायोलॉजिकल होगा, बायोलॉजिकल है ना। ये जो प्राइमरी सेक्स कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उनसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। बच्चे का जन्म होता है, आप आइडेंटिफाई कर लेते हो कि ये मेल है या फीमेल है। यहाँ बाइनरी होता है, बाइनरी कंसेप्ट, आगे चल के ये टर्म्स आएंगी। बाइनरी मीन टू डिवीजन है, जस्ट मेल और फीमेल, है ना। तो जेंडर की ऐसे बाइनरी टर्म नहीं होगी, जेंडर कंटिनम है। आप ये आगे चल के देखेंगे या डिफरेंट वीडियो में कि आप बीच में भी कहीं एग्जिस्ट करते हो सकते हो। तो जेंडर सोशल हमें बनाता है, हमें बताता है। जब बताया जाता है कि बेटा तुमने पिंक कलर की, क्योंकि लड़की है उससे एसोसिएट करता है, पिंक कलर के कपड़े पहने हैं, ऐसे चलना है, ऐसे बैठना है, ऐसे उठना है, इतने बजे घर आना है, ऐसे बातचीत करनी है, तो वो सोशल सोसाइटी हमें सिखाती है, that is gender. The most important.
Syllabus में क्यों लगा? क्योंकि कारण क्या है कि discrimination, exploitation, injustice on the basis of gender बढ़ता जा रहा है, उसको कंट्रोल करने के लिए एजुकेशन की ज़रूरत है। Sexuality is feeling, feeling about sex, feeling about sex, sexuality, sexual orientation ये पढ़ेंगे, uh, जिसमें रोमांटिक और सेक्सुअल uh, रिलेशनशिप uh, के बेस पर इसको डिफाइन किया जा सकता है। सो, ये साइकोलॉजिकल है प्योरली के फीलिंग है एक, है ना। नॉर्मली जो होती है हेट्रोजेनिटी में ओपोजिट गर्ल्स को बॉयज़, बॉयज़ को गर्ल्स की तरफ जो अट्रैक्शन होती है। Uh, तो sex is biological, this is psychological, this is social, patriarchic. Patriarchy P से पी को पापा को याद रखना है, जहां पापा डोमिनेट करते हैं, वैसे पापा नहीं, जहां मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है। कोई भी वर्ल्ड का ऐसा पार्ट नहीं है जहां मेल डोमिनेटेड सोसाइटी नहीं है। आप अपने घर में देखिए, डिसीजन किसके चलते हैं, डिसीजन मेकिंग पावर किसके पास है, फाइनेंशियल पावर किसके पास है, हाँ, uh, घर में रूल कौन बनाता है, लागू कौन करता है, अपने मोहल्ले में, अपने रिलीजन में, अपने सोसाइटी में, अपनी कम्युनिटी में, अपने गांव में। हाँ, आप देखिए अगर मेल डोमिनेट करता है, आप ध्यान से देखना कि अगर फीमेल कैंडिडेट रिजर्व कैटेगरी है, फीमेल कैंडिडेट की रिजर्व कैटेगरी है ना, सॉरी रिजर्व सीट है, वो ये इलेक्शन होते हैं, तो उसमें जीतने के बाद फीमेल है, रिजर्व है, it means female वहाँ खड़ी होंगी, मेल पर्सन कंपीट नहीं करेगा, तो फीमेल है। लेकिन फीमेल जीतने के बाद जो कंट्रोल सारा किसके पास चला जाता है, उसके हस्बैंड के पास चला जाता है, तो वहाँ भी मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है। ये धीरे धीरे है, अभी ख़त्म कुछ नहीं हुआ। मस्कुलिनिटी क्या है कि हमने ट्रेडिशनली कुछ आ, हमारी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं या अजम्पशंस हैं जहाँ क्वालिटीज़ हैं जो एसोसिएट की हुई हैं, जो ट्रेडिशनल व्यू ऑफ मैन है, है ना, नॉर्मली कि मैन फिजिकली स्ट्रांग होना चाहिए। मैं लड़कियों से पूछता हूँ कि आप कैसा लड़का चाहते हो, तो वो जो डिस्क्राइब करेंगे वो मस्कुलिनिटी के बेस पर ही करेंगे सबको, क्योंकि फीमेल के अंदर एक एक अनसाइकोलॉजिक सॉरी अनकॉन्शियसली एक जो डिमांड है उसकी कि उसका पार्टनर उसको प्रोटेक्ट करे। प्रोटेक्ट कैसे करे? सबसे पहले फिजिकली प्रोटेक्ट करे, that is why physically strong वो होना चाहेगा। कॉम्पिटिटिवनेस है, अग्रेसिवनेस है, जहाँ एजर्टिवनेस है, बात कर सके, है ना, वो पैसा कमा सके, है ना, ऐसे जो ट्रेट हैं आपको। वैसे सलमान खान या किसी हीरो की एग्जांपल देखता हूँ, क्योंकि मोस्टली फीमेल उसको उनको पसंद करती है, ज़रूरी नहीं है सबको जो सबको पसंद हो। तो मस्कुलिनिटी सोसाइटी के द्वारा निश्चित किए गए वो क्वालिटीज़ हैं जो उस सोसाइटी में मेल पर्सन में होनी चाहिए, जहाँ आस रखी जाती है। तो ये मस्कुलिनिटी के उल्ट फेमिनिज्म नहीं है, बिल्कुल इससे रिलेशन ऐसे नहीं है। फेमिनिज्म एक मूवमेंट है, एक फिलॉसफी है, एक विचारधारा है कि जो फीमेल के साथ, जहाँ थर्ड जेंडर के साथ, जहाँ जेंडर के बेस पर मेल के साथ या किसी भी के साथ इनजस्टिस होता है, एक्सप्लॉयटेशन होती है, तो उस बायसनेस होती है, डिस्क्रिमिनेशन होता है, तो वो इक्वालिटी के लिए एक फ़ाइट है। पहले थॉट की फाइट है, फिर अवेयरनेस लाना है सोसाइटी में, और फिर हर यूनिट ऑफ सोसाइटी में एक्शन के बेस पर इक्वालिटी लाने के लिए फाइट है। ये कोई यूनियन नहीं है, हाँ मूवमेंट है। फेमिनिज्म कई तरह का है, ऐसे मैंने अपनी बुक में सारे पॉइंट लंबे बनाए हुए हैं, बीस पच्चीस के करीब। तो ये एक विचारधारा है कि आप मेल और फीमेल को इक्वलिटी के लिए लेके चलोगे, क्योंकि इनजस्टिस ज़्यादा फीमेल से ही हुआ है, that is why women के लिए ये फाइट ज़्यादा होगी, उनके फेवर में ये फाइट ज़्यादा होगी। तो ये कंसेप्ट है, हर एक की करेक्टरिस्टिक्स हैं, उसके पूछे जाते हैं क्वेश्चन, वैसे आएंगे। जेंडर आइडेंटिटी क्या है? नॉर्मली हाँ, जब हम क्लास में पढ़ते हैं तो यही लगता है कि यार सब कुछ एक जैसा है, लेकिन नहीं, <laughs> डिफरेंट है। आइडेंटिटी आपकी यूनिक पहचान है, आप दूसरे से कैसे यूनिक हो, डिफरेंट हो, है ना। अडोलसेंट में हमने कैरियर आइडेंटिटी, आइडेंटिटी क्राइसिस की एरिक्सन जो बात करते हैं साइकोसोशल डेवलपमेंट में, तो आपका एक अपने लिए डीप फीलिंग है, ए, फीलिंग भी ला लो आप, सेल्फ कंसेप्ट, आपका सेल्फ कंसेप्ट, आप अपने बारे में क्या सोचते हो, आप बहुत स्ट्रांग हो, वीक हो, है ना, आप अच्छे नहीं हो, आप अच्छे हो, आप बुरे हो, आप, आप मैं यहाँ अच्छा कर सकता हूँ, यहाँ नहीं। आपने सोचा अपने बारे इतने इतना परसीव किया हुआ है, बनाया एक अपना संसार, वो आपका सेल्फ कंसेप्ट है। तो वो सेल्फ कंसेप्ट जो है, अगर उसमें क्वेश्चन सिर्फ आ जाए रिलेटेड टू जेंडर, मेल और फीमेल के, है ना, जहाँ थर्ड जेंडर के, आप अपने को मेल मानते हो, फीमेल मानते हो, जहाँ आप अपने में फीमेल के करैक्टरिस्टिक्स मेल होने के बावजूद, है ना, ऐसे मानते हो, जहाँ फीमेल के करैक्टरिस्टिक्स मेल होने के बावजूद ऐसा मानते हो, तो वो एक कंटिनम है आइडेंटिटी का। कनाडा ने तो थर्टी वन जेंडर आइडेंटिटी आइडेंटिफाई की हैं, तो ये जेंडर आइडेंटिटी है। नॉर्मली ये साइकोलॉजिकल आस्पेक्ट फिर आ जाता है। तो ये जेंडर आइडेंटिटी ऐसे ही बन जाती, वैक्यूम में बन जाती नहीं, सोसाइटी बनाती है, है ना। Society हेल्प करती है, आ, लेकिन आप आपकी अपनी भी डोमिनेशन होती है, आपकी अपनी फीलिंग है। थर्ड जेंडर वालों को फील होता है कि यार मैं मेल हूँ लेकिन मेल नहीं हूँ, मैं मेल के जैसा नहीं रहना चाहता, let me, है ना। तो एल जी टी बी है, गेज हैं, लेस्बियन है, ये सारे जो है बाइसेक्सुअल है, जिनके रिलेशन ओपोजिट के हेट्रोजीनियस रिलेशनशिप है। तो ये सारी कैरेक्टरिस्टिक्स आप अपने बारे में कैसे सोचते हो और आपकी ये बात याद रखना है कि सेक्सुअल ओरिएंटेशन इसका एक पार्ट हो सकता है, लेकिन जेंडर आइडेंटिटी ज़्यादा बड़ा कंसेप्ट है। इनके डिफरेंस जो हैं एग्जैक्ट बना के एग्जांपल अलग से वीडियो दे दूंगा। अच्छा, जेंडर आइडेंटिटी सोशलाइज, तो फैमिली में उसका क्या, फैमिली का क्या रोल है जेंडर आइडेंटिटी बनाने में, स्कूल का क्या रोल है। नॉर्मली डोमिनेट क्या करता है, क्योंकि Society तो वही है ना, तो नॉर्मली एक वर्ड बार बार आएगा, जेंडर स्टीरियोटाइपिंग, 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 लेकिन कई कंसेप्ट आपको समझने चाहिए, तब ये बुक आपको मेरी समझ आएगी। सिस जेंडर है, जैसे जेंडर टाइपिंग है, जेंडर स्टीरियोटाइपिंग है, जेंडर इंटीग्रेशन है, जेंडर बायसनेस है, ये सभी कंसेप्ट की इसमें तो लंबा हो जाएगा, अलग से वीडियो है ना, इसके नीचे लिंक दे दूंगा, छोटी छोटी वीडियो दो चार मिनट की बना के दे दूंगा। ऐसे ही फॉर्मल एंड इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशंस है, उनका जेंडर आइडेंटिटी में रोल। नॉर्मली मैंने बुक में तो एक एक एजेंसी का, स्कूल, स्कूल का तो फैमिली का अलग हो गया है ना, रिलीजन का है जहाँ इनफॉर्मल एजेंसी है, फ्रेंड्स है, पीयर्स हैं, इनका रोल दे दिया गया है। आ, लेकिन क्वेश्चन जो है आ, वो फॉर्मल इनफॉर्मल का इकट्ठा पूछ लिया जाता है, that is why इतनी डिटेल में आप मत जाना। ये फर्स्ट यूनिट था, सेकंड यूनिट सेक्शन बी है, बहुत छोटा है रखा है, concept of gender equity and equality in education. अब स्कूल की बात करेंगे। प्रॉब्लम्स ऑफ असेस एक क्वेश्चन बनेगा आपका कि पहुंचना कैसे है, है ना, जो पीछे रह गया है। सिंपल बात है, मैं वहाँ जाके रिटेंशन उनको रखना कैसे है, और स्टैग्नेशन एंड ड्रॉप आउट, कि कोई फेल हो रहा है लगातार, ड्रॉप आउट के स्कूल को छोड़ जाता है, ये बातें हैं, सिंपल ये समझना। आ, मेल और फीमेल की बात है, बाइनरी आ गया, मेल फीमेल, इनजस्टिस किसके साथ हुआ। एजुकेशन की अब बात करें या सिर्फ आप लिटरेसी रेट देखिए, आप कह रहे हो बढ़ रहा है, तो बुक में दिया गया है, मेरे पुरानी वाली बुक में ज़्यादा बड़ी हो गई और नए वाली में शायद काटना दिया हो, तो लिटरेसी रेट बढ़ रहा है, लेकिन लिटरेसी रेट में डिफरेंस अभी भी है। अगर है तो आ, है डिफरेंस, तो कौन पीछे है? फीमेल। It means इनके साथ इनजस्टिस हो रहा है। It means female की को स्कूल ले जाने के लिए कोशिश होनी चाहिए, वो कोशिश के लिए फीमेल को एक्स्ट्रा हेल्प दी जानी चाहिए, एक्स्ट्रा हेल्प, है ना। फॉर एग्जांपल मैं अभी साइकोमेट्री टेस्ट लगा के आया हूँ, गवर्नमेंट की स्कीम है, सात सौ सात सौ उसकी ग्रांट भी पर बच्ची को दी गई है, बच्चों लड़कों को नहीं दी गई, लड़कियों को दी गई। साइकिल दिए गए पंजाब में, ऐसे बेटी बचाओ बेटी, ऐसे कई अभियान हैं जो बेटी के लिए है और बेटी की एजुकेशन के लिए है। हायर एजुकेशन में पीएचडी तक फ्लेक्सिबिलिटी फीमेल को ज़्यादा दी गई है, पीएचडी में एक्सटेंशन ज़्यादा फीमेल को मिलती है। तो ये सारा कुछ क्या है, एक्स्ट्रा हेल्प है, है ना, डिस्क्रिमिनेशन है, लेकिन पॉजिटिव है, डिस्क्रिमि अच्छे वाला है, अच्छा करना है किसको, कि फीमेल पीछे रहेगी उसको ऊपर उठाना है। तो ये एक्स्ट्रा हेल्प देने वाला कंसेप्ट क्या है, इक्विटी। कहाँ क्यों है, ताकि दोनों इक्वल हो जाए, इक्वलिटी। ये गोल है, ये मीन है, साधन है। तो यहाँ तक पहुँचना है। जब तक ये बराबर लिटरेसी रेट और एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी नहीं मिल जाती तो ये इक्विटी चलती रहेगी, रिजर्वेशन चलती रहेगी। आप ये देखिए, चलो ये कंसेप्ट बाद में पढ़ेंगे। तो अब सिंपल है कि प्रॉब्लम ऑफ असेस। अब प्रॉब्लम ऑफ असेस कुछ को है जो लिटरेसी में पीछे है कि फीमेल स्कूल नहीं पहुंचती, पहुंचती हैं तो ड्रॉप आउट, छोड़ जाती हैं। कारण क्या है, मैं अभी देखो इतने स्कूलों में साइकोमेट्री टेस्ट लगा के आया हूँ, मैंने बच्चियों से बात की है कौन सा कैरियर लेना है। जो पेरेंट्स आपको कहते हैं कि हमने नहीं टीच करना, मुझे बताओ, मुझे फ़ोन करो, मेरे चैनल पर बात करो, मैं मैं उनको घर पर मनाने भी जाऊंगा। अगर आप पढ़ना चाहोगे, अगर आप चाहोगे, पहले आपने चाहना है। तो अगर वो चाहते हैं लेकिन पेरेंट्स नहीं जाने देते, सोसाइटी डिस्करेज करती है, कि प्रॉब्लम क्या है नॉर्मल कि जी डिस्टेंस ज़्यादा है, दूर जाना पड़ेगा, मैंने मेडिकल लेना है, नज़दीक नहीं है, तो ये प्रॉब्लम है। अच्छा, आने जाने का साधन नहीं है जी, प्रॉब्लम है। सड़कें नहीं बनी हुई जी गांव में, ये प्रॉब्लम है। वहाँ इनसिक्योरिटी है जी, प्रॉब्लम है। यहाँ वहाँ वॉशरूम की प्रॉब्लम है। बच्चों को बच्चियों को ये एज है कि टेंथ में पीरियड्स आने शुरू हो जाते हैं, तो उनको क्या वो मैयर बताए जाते हैं कि हाइजीनिक क्या है, कैसे अपनी हेल्थ की केयर करनी है। तो ऐस, मैं ये बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि ऐसे केस हैं यहाँ इवन जलंधर में है कि टीचर ने ही कमेंट कर दिया आ, कोई और बच्ची ने सुसाइड कर ली। ऐसे केस हैं, आप अखबारें पढ़ के देखो, आपको मिलेंगे, है ना। तो ये, ये जो सेक्स एजुकेशन है और ये इनको आ, मतलब ओपन माइंड से जो राइट पाथ है, टेंशन चल रही है उस पीरियड में, पर्सनल हेल्थ की केयर कैसे करनी है, वो एजुकेशन ने, टीचर ने, प्रिंसिपल ने दूर करनी थी, है ना। फीमेल की है, फीमेल दूर करेगी, लेकिन पूरी यहाँ से प्योर होके करनी है। तो ये असेस की प्रॉब्लम है। जब ये दूर हो जाएगी तो बच्चे स्कूल में नेचुरली पहुंच जाएंगे। जहाँ तो स्कूल वहाँ पहुँचे, जहाँ बच्चे स्कूल में पहुँचे, या स्कूल बच्चे तक पहुँचे, कुछ तो होना चाहिए। तो पहुँच तो गए हैं, क्या वो पूरी क्लासें करके गए हैं, रिटेन्ड हैं, छोड़ तो नहीं गए, है ना। ये रिटेंशन का सीधा संबंध है ड्रॉप आउट से, तो वो भी वही कारण बनते हैं।
That is why government equity पे जोर देती है कि बच्चियों के लिए एक्स्ट्रा हेल्प, एक्स्ट्रा हेल्प जितने प्रोजेक्ट आ रहे हैं, देखो पंजाब गवर्नमेंट ने कराटे हैं जो वो लड़कियों के लिए कराटे की ग्रांट हर स्कूल में आ रही है, तो उनको कराटे मतलब सोचा जा रहा है, खर्चा किया जा रहा है। कितना पर्पजफुल है ये मैं नहीं जानता अभी। स्टैग्नेशन है कि लड़कियां बाहर कहीं फेल तो नहीं हो रही, उल्टा हो रहा है, लेकिन कि लड़कियां जो लड़के जो हैं स्टैग्नेशन ज़्यादा होगा। चलो यहाँ बात नहीं करेंगे डाटे की। तो ये क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे, चार पांच ये क्वेश्चन इस सेक्शन में बनते हैं। नेक्स्ट है role of education in gender sensitization, very much important sensitization, इसको याद रखना है। अवेयरनेस, अवेयरनेस, ओके। मैं एक क्वेश्चन पूछता होता हूँ, यहाँ पर जाऊँगा जेंडर सेंसिटाइजेशन के लिए। क्या आप मेल, लड़कियों से पूछता हूँ, फीमेल से, है ना, क्या आपको फीमेल के बारे में you are aware highly, सब कुछ जानते हो? फीमेल फीमेल के बारे में जानते हैं सब कुछ? यहाँ एफ डाल दिया है ना। क्या फीमेल मेल के बारे में जानते हैं सब कुछ? ऐसे ही आ, क्या मेल जो हैं फीमेल के बारे में, है ना, उनकी क्या ज़रूरतें हैं, वो उनकी कैसे रिस्पेक्ट करनी है, है ना, आ, उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व किया कैसे जा सकता है, मेल मेल के बारे में जानते हैं? तो ये एक्चुअल में हम जो जानते हैं वो गलत जानते हैं। यूट्यूब है, मीडिया है, वहाँ से रॉन्ग इन्फॉर्मेशन और बायस्ड इन्फॉर्मेशन लेके हम जो रियली, है ना, तो ये सेंसिटाइज करना है, क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप करनी है, एक दूसरे जेंडर की रिस्पेक्ट करनी है। किस जगह पर आप बस में जा रहे हो, नेचुरली है, लड़की खड़ी है, फीमेल है, बुज़ुर्ग है, तो आपका ही फ़र्ज़ ज़्यादा बनता है कि आप उनको हेल्प दो। कोई प्रेग्नेंट वुमेन है तो हर हालत में उसका राइट है कि उसकी हेल्प की जाए, उसको बैठने के लिए चेयर वगैरह वगैरह, आप जानते हो। तो ये सेंसिटाइजेशन में आता है, आइडेंटिफाइंग एजुकेशन एज कि एजुकेशन का रोल क्या है ये जेंडर सेंसिटाइजेशन करने में। नेचुरली है जेंडर, वो डिफरेंट प्रोग्राम्स हो गए, क्रिटिकल थिंकिंग हो गई, ये सारे पॉइंट आएंगे इसमें। Role of curricular, okay, curriculum से एकेडमिक और को करिकुलर जो एक्टिविटीज़ हैं, है ना, दोनों का अलग अलग से रोल इसका इसका। तो activity combating gender biasness, gender biasness का कंसेप्ट जो इनजस्टिस से है, डिस्क्रिमिनेशन से है कि मैं लड़कियों की तरफ ज़्यादा ध्यान देता हूँ बीइंग ए टीचर, जहाँ लड़कों को ज़्यादा अच्छा समझ रहा हूँ। नहीं, मैंने जेंडर ये नहीं सोचना कि लड़कियों में ये गुण हो सकते हैं, ये नहीं लड़कों में नहीं हो सकते, ऐसा कुछ भी नहीं सोचना। मैंने ये देखना है ये बच्चा कर रहा है, इसको मैंने आगे कैसे लेके जाना, उसको आगे कैसे, जेंडर के बेस पर उसमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना, है ना। हाँ, नीड्स उनकी अलग से देखनी है, लड़कियों की अलग है, लड़कों की अलग है। तो हम हमने करिकुलर एक्टिविटी में उनको कैसे इन बायसनेस को नेचुरली है इक्वल अपॉर्चुनिटी देनी है, आपने स्टीरियोटाइपिंग को रिमूव करना है, नेचुरली क्रिटिकल थिंकिंग को डेवलप करना है, ओपन माइंडेडनेस से चलना है, ऐसी बातें इसमें की जाएगी। जो जब भी एक्टिविटीज़ होंगी तो आप एक्टिविटीज़ बायस नहीं होगी कि फुटबॉल है जी लड़कों के लिए होगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। Efforts of government and non government organisation in dealing with gender inequalities, तो यहाँ पर गवर्नमेंट की आप सभी प्लान्स को डिस्कस कर सकते हो, बेटी बचाओ बेटी है ना वगैरह वगैरह जितने भी बनते हैं उनकी लिस्ट हो सकती है, आ, उनकी डिस्कशन। उसके बाद जो प्रोग्राम बनते हैं आ, उनके 10-12 पॉइंट हो सकते हैं, बुक में सारे दिए गए हैं। ऐसे ही नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन एनजीओ जिसको बोलते हैं, एनजीओज है ना, आ, तो इनके भी प्लान हैं। जैसे यहाँ क्योंकि मैं प्रोफेसर लखबीर सिंह जी के साथ नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर रहा हूँ, साथ में काम किए हुए हैं, है ना। एन जी ओज़ स्कूल्स में भी काम करती है, लड़कियों के लिए अवेयरनेस प्रोग्राम चलाती हैं, जैसे ऊपर जेंडर सेंसिटाइजेशन की बात करके आए हैं, उनके लिए स्पेशल ट्रेनिंग प्रोग्राम लगाए जाते हैं इनकी तरफ से। अच्छा, जो सेक्स वर्कर हैं फीमेल, उनको आइडेंटिफाई करके उनको मेन स्ट्रीमिंग में लाना है, नॉर्मलाइजेशन करनी है, तो एन जी ओज़ ऐसे काम करती है। तो ये इनइक्वालिटीज़ के लिए है। बाकी जो कंसेप्ट है मैं डिफरेंट वीडियो में दो दो कंसेप्ट को कंपेयर करके बताऊंगा, इजी हो जाएगा समझना। कारण क्या है वो कंसेप्ट दूंगा कि आपको टीईटी में हेल्प मिल जाए कि जो ऑप्शन राइट है वो कैसे ढूंढना है। Thank you Dr.TIRATH SINGH, learn to actualize.